ह मैं तो चुम्हें जो को आपनी यहोता है спас कोश्चेन देखो यह जो मीडल वाला है यह के साथ लिक्वाइट करूँगा और यह कोई करूंगा तो देख्व पहले equation आजाने वाली है x-3y equals to 3x minus 1 दूसरी वाली आजाने वाली है देखो 2x minus y equals to 3x minus 1 यह पहली equation यह दूसरी equation अब मैं इसको solve करता हूं further देखो क्या होता है तो देखो पहली वाली equation को मैं solve करता हूं इस x को मैं इधर एक काम करता हूं इन सब को एक काम करता हूँ मैं इसको इधर लिया लेता हूँ तो देखो ये numbers को ना मैं यही पर छोड़ता हूँ बाकी सब को मैं इधर फिकता हूँ तो देखो ये हो जाएगा 3x मैं इधर फिकूंगा तो ये हो जाएगा minus 3x plus x minus 3y equals to minus 1 ठीक है तो ये इसको मैं further solve करूँगा तो ये हो जाएगा minus 2x minus 3y equals to minus 1 ठीक है ये मेरी आगी third equation सब minus पर ही चल रहा है कोई problem ने डननी की जुरूत नहीं है अब यहाँ पर देखता हूँ मैं इसको भी मैं इधर फिक देता हूँ तो ये हो जाएगा इसको मैं नेक्स पेज में ही कर लेता हूँ या फिर मैं एक काम कर सकता हूँ इन दोनों में से मैं minus comma ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा minus मैंने comma लिया तो ये जाएगा 2x minus 1 x plus 3y equals to minus 1 minus से minus cancel तो ये हो जाएगा देखो 2x plus 3y equals to 1 ये मेरी ये होगी मेरी third equation न ऐसे भी ये भी साही है ऐसे कोई problem नहीं है ये भी minus मैं भी लेक सकता हूँ पर मैंने देखो easy way में करने के लिए ये कर दिया देखो पहली equation आ गई मैं दूसरी equation निकालता हूँ ये वाली न तो देखो इसको करता हूँ में solve तो ये हो जाएगा 2x minus y equals to 3x minus 1 इस 3x को फिर मैं इधर फिक देता हूँ तो ये हो जाएगा 3x minus 3x minus 3x plus 2x minus y equals to minus 1 तो ये हो जाएगा बच्चो कितना minus x minus y equals to minus 1 फिर मैं minus कॉमा ले लेता हूँ ये हो जाएगा x plus y equals to minus 1 है ना minus से minus कहाँ से तो x plus y equals to हो जाएगा 1 which is equation number 4 देखो equation number 4 थर्ड और फोर्थ को मैं equate कर देता हूँ तो मेरा answer अब आ जाने वाला है तो मैं यहीं पे इसको equate कर लेता हूँ देखो ये होगा 2x plus 3y equals to 1 और इसको x plus y equals to 1 तो देखो अब मैं इसको equate करता हूँ यहाँ से मैं इस पूरे को 2 से multiply करना पड़ेगा तो देखो बच्चो यह आ जाएगा 2x plus 3y equals to 1 और नीचे वाला आएगा 2x plus 2y equals to 2 minus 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 यह cancel out हो गया और यह आ गया y equals to minus 2 plus 1 minus 1 तो y की value आगी बच्चो minus 1 y की value आगी minus 1 अब minus 1 मैं इस पे put कर दूंगा तो x minus 1 equals to 1 तो यह हो जाएगा x equals to minus 1 इदर जाएगा तो यह हो जाएगा x equals to 2 तो देखो x आ गया 2 x y आ गया मेरा minus 1 आएगा